नमस्कार दोस्तों, आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं किया के imt सिस्टम के बारे में। अब इसको बनाने वाली जो कंपनी है वो Hyundai है, लेकिन यहाँ पे जो है Hyundai के iMT सिस्टम से थोड़ा अलग है। अब Kia का iMT सिस्टम जो है इनके जितनी भी बाहर की व्हीकल्स हैं अभी तक उनमें लॉन्च हुआ है। ये जो है आपको 48 वोल्ट सिस्टम के अंदर लॉन्च हो रहा है। 48 वोल्ट क्या होता है, कितने कंपोनेंट्स हैं और किस तरीके से काम करता है, उसके ऊपर हमारी एक डेडिकेटेड वीडियो है। उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि 48 वोल्ट टेक्नोलॉजी को इतना प्रेफर क्यों कर रही है पूरा ऑटोमोटिव इंडस्ट्री। उसके बाद जो है यहाँ पे पूरे का पूरा सिस्टम जो है आपको जो उनकी किया व्हीकल है उसके सिर्फ और सिर्फ mild-hybrid vehicle सेगमेंट के अंदर ही देखने को मिलेगा। ये सिर्फ और सिर्फ जो है आपको mild-hybrid व्हीकल्स के अंदर देखने को मिल रहा है अभी तक किया की तरफ से। और आने वाले कुछ सालों में जो है इसको इस तरीके से डेवलप किया जा रहा है कि ये स्मॉल व्हीकल्स, ये स्मॉल सेगमेंट के व्हीकल्स आते हैं उनके अंदर भी जो है उनको इस्तेमाल किया जाए। इसको जो है Hyundai ने अपने यूरोप हेडक्वार्टर्स के अंदर बनाया है और वहाँ पे जो है इस पूरे सिस्टम को डेवलप किया गया है। अब Hyundai ने क्या किया, इसके अंदर बहुत सारे चेंजेस देखे जब इस सिस्टम को इस्तेमाल किया। उन्होंने जो है थ्री परसेंट बढ़ोतरी देखी कि वहाँ पे जो है उन्होंने अपने फ्यूल एफिशिएंसी को बढ़ते हुए देखा और उसके साथ साथ जो है तीन परसेंट की उनको कमी दिखाई दी उनके सी ओ टू एमिशन में। तो सबसे पहला बढ़ोतरी जो है हमारे किस में हुई, फ्यूल economy में, और कमी किस में आई, सी ओ टू में। तो ये दोनों ही चीज़ें जो हैं बहुत अच्छी हैं और ये पूरे का पूरा टेस्ट जो है रियल वर्ल्ड में किया गया है। अब गाड़ी की टेस्टिंग जो है दो तरीके से होती है, एक रियल वर्ल्ड में होती है जो आपने बहुत देखा होगा गाड़ियों के ऊपर कैमोफ्लाज लगे रहते हैं और फिर जो है वो गाड़ी पूरे सर्कल पे या फिर पूरे रोडों पे जो है चल रही होती है। उस वक्त पे भी जो है गाड़ियाँ टेस्ट हो रही होती हैं, वहाँ पे जो है उस गाड़ी के रियल ड्राइविंग कंडीशंस को देखते हुए गाड़ी को टेस्ट किया जाता है। और दूसरा जो है एक ट्रैक टेस्ट होता है। ट्रैक टेस्ट जो है हर कंपनी का अलग अलग होता है और वहाँ पे कंपनी अपने एक कंट्रोल इन्वायरमेंट के अंदर जो है गाड़ियों को टेस्ट करती है। दोनों ही टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, उसके हिसाब से जो है पता लगता है कि गाड़ी जो है एक कंपैरेटिवली कितना एफिशिएंट है और कितना जो है अगर हम उसको ऑन रोड रिलीज़ करते हैं तो क्या उसकी जो है परफॉर्मेंस रहने वाली है। बहुत सारी स्टडीज़ होती हैं, उसके ऊपर आगे चल के कभी बात किया जाएगा। और आपको वीडियो अभी चाहिए, इन डेप्थ चाहिए तो आप हमें कमेंट करके नीचे ज़रूर बताएं, हम दोनों के ऊपर ही वीडियो बनाएंगे। और एक स्टिमुलेशन या फिर स्टिमुलेटर टाइप का भी जो है टेस्टिंग होती है, उसके वो जो है आने वाला फ्यूचर है, क्योंकि कोविड वगैरह के चक्कर में जितने भी ट्रैक टेस्ट हैं, सोशल डिस्टेंसिंग है, सोशल डिस्टेंसिंग है, इन सब चीज़ों को कम किया जा रहा है। तो वहाँ पे जो है एक स्टिमुलेटर का टेस्ट भी किया रखा जा रहा है ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में कि अब जो है आपकी गाड़ियाँ स्टिमुलेटर पे टेस्ट होंगी और उसके हिसाब से जो है डेटा निकाला जाएगा। तो यहाँ पे अगर पहले बात कर ले कि imt बेसिकली काम किस तरीके से करता है, तो उससे पहले मैं आपको थोड़ा कन्वेंशनल सिस्टम के बारे में बताना चाहता हूँ कि कन्वेंशनल सिस्टम के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट आते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि इस imt सिस्टम के अंदर आपको कौन-कौन से कंपोनेंट देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे कन्वेंशनल सिस्टम के बारे में। कन्वेंशनल सिस्टम के बारे में अगर बात करी जाए तो यहाँ पे आपका क्रैंकशाफ्ट है। क्रैंकशाफ्ट के पीछे जो है आपकी फ्लाईव्हील है, फ्लाईव्हील के ऊपर जो आपके रिंग गियर्स हैं, उसके ऊपर जो है यहाँ पे पीछे जो आप देखेंगे तो आपको क्लच डिस्क लगी रहती है। क्लच डिस्क के बाद जो है यहाँ पे प्रेशर प्लेट, प्रेशर प्लेट के बाद through out bearing, through out bearing के बाद क्लच फोर्क।
अब इस पूरे सिस्टम को जो है स्टीयर या फिर क्लच बाय वायर भी बोला जाता है। और वायर्स को जो है हम क्या बोलते हैं, इसको नहीं इसको नहीं बोलते हैं हम क्लच बाय वायर। जो imt system है उसको हम बोलते हैं क्लच बाय वायर। इस सिस्टम के अंदर वायरिंग का इस्तेमाल होता है तो हम जो है इसको क्लच क्लच वायरिंग क्लच ही बोलते हैं। और आपने देखा भी होगा कि कई बार जो है वायरिंग एडजस्ट की जाती है। तो इसके अंदर जो है दो तरीके के सिस्टम आते हैं, एक वायर से चलता है, एक पूरे का पूरा जो है हाइड्रोलिकली वर्क करता है। अब दोनों ही सिस्टम जो है अलग अलग डिफरेंटली वर्क करते हैं, उसके ऊपर जो है हम आने वाले कुछ वीडियोज़ में बात करेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो आपका क्लच फोक देख रहे हैं आप, इसके अंदर जो है वायर कनेक्टेड रहती है और वायर को जैसे ही आप दबाते हैं, दबाने के बाद जो है थ्रू आउट बेयरिंग अंदर की तरफ जाती है। अब थ्रू आउट बेयरिंग जो है जब अंदर की तरफ जाती है तो यहाँ पे अगर आप देख रहे होंगे कि एक पूरे का पूरा जो है प्रेशर प्लेट के यहाँ पे जो है ये पूरा फिंगर्स टाइप बने हुए हैं। अब क्या होता है कि इन फिंगर अपने हाथ को आप ऐसे रखिए, ऐसे करके रखिए और यहाँ से आप दबाने की कोशिश करिए तो आपको जो है अपने आप टेंडेंसी लगेगी आपका फिंगर्स जो है अगर इसको दीवार पर रखिएगा तो ये पीछे की तरफ स्लाइड होंगे ऐसे। तो क्या होता है कि जब ये प्रेशर प्लेट आगे की तरफ ऐसे स्लाइड होते हैं तो यहाँ पे जो पूरे का पूरा वो होता है हमारा क्लच प्लेट, वो भी जो है इसके साथ पीछे आ जाता है। और ये जब पीछे आ जाता है तो वहाँ पे जो है हमारे जो स्प्लाइंस होते हैं वो डिस्कनेक्ट हो जाते हैं और डिस्कनेक्ट होने के बाद हमारी जो इनपुट शाफ्ट होती है उस पर हमारा कोई फ़र्क नहीं रहता। इसी वजह से जो है पूरे का पूरा सिस्टम डिसंगेज हो जाता है कि जो आपकी ट्रांसमिशन है वो डिसंगेज हो जाती है और आपका जो इंजन है वो डिसंगेज हो जाता है। तो इस तरीके से जो है पूरा बेसिकली सिस्टम काम करता है। अगर आपको इसके ऊपर भी वीडियो चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट करके नीचे ज़रूर बताएं। अब हम चलते हैं हमारे imt system की तरफ। अब imt system की तरफ अगर हम चलें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको पूरे का पूरा दो तरीके से बताया। एक तरफ जो है मैंने आपको समझा दिया पीछे वाली वीडियो में कि क्या क्या कॉम्पोनेंट आपको देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ बेसिकली कि यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्लच पैडल मिलेगा ही मिलेगा। उसके बाद ये जो पूरा हाउसिंग देख रहे हैं इसके अंदर जो है आपका क्या रहता है कि एक हमारा पूरा सेंसर लगा रहता है। अब ये सेंसर क्या करता है कि जितना आप क्लच पेडल दबाते हैं उसके हिसाब से जो है वो ईसीयू को अपने सिग्नल्स भेजता है। इसके ऊपर भी हमारी एक पूरी वीडियो है जहाँ पे मैंने बात किया था कि हम अगर पूरे सिस्टम के अंदर से ये जो आपका ब्रेक बाय वायर सिस्टम होता है उसके अंदर भी यही चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। तो उस वीडियो को देखें, आपको समझ में आएगा कि ब्रेक बाय वायर किस तरीके से काम करता है। उसी उसी तरीके से जो है आपका क्लच बाय वायर भी सिस्टम काम कर रहा है। अब होता क्या है कि जब ये ईसीयू के अंदर जाता है, अब ईसीयू के अंदर जाने के बाद यहाँ पे जो है आप देखेंगे कि आपका जब पूरे का पूरा जो रिजर्वायर लगा हुआ है, ये रिजर्वायर के पीछे जो है आपका क्लच एक्चुएटर है। अब क्लच एक्चुएटर क्या करता है कि इस पूरे सिस्टम को एक्चुएशन का काम आता है और मतलब कि जो आपका जो पूरा सिस्टम के थ्रू आउट बेयरिंग्स थे, थ्रू आउट बेयरिंग्स को जो है ये कनेक्ट करता है फिर आपके कंसेंट्रिक सिलेंडर से, जो बेसिकली आगे एक और थोड़ी सिलेंडर लगा हुआ है, उस पूरे सिस्टम के साथ जो है ये क्या रहता है कि आपके जो थ्रू आउट बेयरिंग्स हैं उनको पुश करने के काम आता है। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि पूरे तरीके से जो है हमने वायर सिस्टम को हटा दिया है और पूरा सिस्टम जो है आपके टीसीयू जो आपका ट्रांसमिशन कंट्रोल यूनिट है उसके हिसाब से चल रहा है। तो इसके अंदर जो है आपको बहुत ज़्यादा एफिशिएंसी देखने को मिलेगी। अब टीसीयू कंट्रोल कर रहा है तो यहाँ पे आपको फ्री प्ले एडजस्ट करने का जो सिस्टम होता है, जो आपकी वायर वाले सिस्टम होते हैं, अगर आप उनमें फ्री प्ले एडजस्ट नहीं करेंगे तो क्लच की वेयरिंग बहुत ज़्यादा रहती है। तो यहाँ पे क्या होगा कि अगर आपका फ्री प्ले एडजस्टेड नहीं है तो वो भी कंपनसेट हो जाएगा। साथ ही साथ जो है आपको जो जर्क देखने को मिलता है ना, आप जब बहुत तेज़ी से छोड़ देते हैं तो वो सारी चीज़ें भी जो है यहाँ पे कंट्रोल होंगी, क्योंकि उन सब चीज़ों से भी जो है क्लच प्लेट के ऊपर बहुत एडवर्स इफेक्ट पड़ता है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पूरा सिस्टम imt system जो है काम करने वाला है। और मैंने स्टैटिस्टिक्स आपको बताई दी है कि तीन परसेंट जो है बेसिकली इसके अंदर आपको बढ़ोतरी देखने को मिली और ये पूरा सिस्टम जो है आपको इलेक्ट्रो हाइडल सिस्टम के अंदर देखने को मिलेगा। और ये पूरा सिस्टम जो है आपको इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक सिस्टम देख, अंदर, अंदर देखने को मिलेगा। और ये जो है एक अच्छा सा कंपोनेंट और एक मतलब एक अच्छा सा सिस्टम इसको डेवलप किया है। अगर आप चाहते हैं कि हम Hyundai के कंपोनेंट्स के ऊपर भी वीडियो बनाएं कि क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं उनकी व्हीकल के अंदर और बिना क्लच पेडल के Manual Transmission कैसे काम कर रहा है, उसके अंदर कौन-कौन से एक्चुएटर इन डेप्थ हैं और एक्चुएटर के साथ सेंसर कौन-कौन से हैं, तो उसके ऊपर जो है हमारे पास पूरी डॉक्यूमेंट्री तैयार है। बस हमें जो है आपका इंतज़ार है। अगर आपका फीडबैक आता है इस वीडियो के ऊपर कि हमें Hyundai की वीडियो बनानी चाहिए तो हम उस वीडियो को ज़रूर रिलीज़ करेंगे। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका धन्यवाद और आपका दिन शुभ हो।